Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे La Nina effect of Indian monsoon. तो इसको देखने से पहले हम लोगों ने कल देखा हुआ था एल नीनो। अगर आपको एल नीनो समझ में आता है तो बस उसी का रिवर्स है, उसी का उल्टा है लानिनो, ला नीना, बिल्कुल सिंपल है। तो आइए फिर शुरू करते हैं हम लोग। तो ये आप मेरे बारे में सारा डिटेल्स आप देख सकते हैं यहाँ पे, और प्लीज़ हमारे डेली अपडेट्स के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। तो आइए फिर हम लोग शुरू करते हैं। तो कल हम लोगों ने देखा हुआ था, थोड़ा सा एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं कि एल नीनो किस तरीके से जो गर्म जलधारा होती थी और पेरू के तट से यहाँ पे टकराने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कोरियोलिस बल के प्रभाव से यहाँ पे जो हेडली सेल था यहाँ पे जो बन रहा था, ट्रेड जो विंड था, उसके प्रभाव में आके ये मुड़ जाती थी और मुड़ने के बाद से यहाँ पे जो साउथ, जो नॉर्थ साउथ एशिया है उसको किस तरीके से इफेक्ट कर रहा था। तो कल मैंने बताया भी था कि जो आप लोगों ने पढ़ा होगा थर्मोक्लाइन, ताप प्रवणता आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है ना। थर्मोक्लाइन जो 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 हम लोग नीचे जाएंगे, समुद्र के सतह के नीचे जाएंगे तो टेम्परेचर में कमी आएगा और एक समय के बाद ऐसा होगा कि टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा, अब वहाँ पे कोई चेंजेज हमें नज़र नहीं आएगा, तो उसकी गहराई बहुत अधिक होगी। तो यही क्रिया थी कि जब यहाँ की जलधाराएँ जब जा रही थी इधर, जब एल नीनो की स्थिति पैदा हो रही थी चार पाँच साल में, कल मैंने समझाया हुआ था, जिन लोगों ने नहीं देखा हुआ है आप जाके देखिए, कल बहुत अच्छे से मैंने बताया हुआ था इन सब चीज़ों को। तो अब धीरे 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 जब एल नीनो कमज़ोर पड़ने लगता है यहाँ पे, तो यहाँ का मैंने बताया था कि जो पानी का यहाँ जो डेंसिटी है, जो दबाव है, नीचे इसे फोर्स करता है और यहाँ पे जो डाउन वेलिंग की प्रक्रिया हो रही थी, इसके वजह से एक चक्रीय प्रवाह की स्थिति यहाँ पे उत्पन्न हो रही थी। और यही चक्रीय प्रवाह की स्थिति उत्पन्न होने की वजह से अब जो यहाँ प्रेशर डाल रहा है, ऊपर सतह पे जो प्रेशर डाल रहा है इतनी अधिक मात्रा में, जो वाटर लेवल मैंने कल बताया भी हुआ था कि छः मीटर तक की ऊंचाई यहाँ का सतह अधिक बढ़ जाता है। अब यही अब नीचे का पानी पूरे तरीके से ड्रिफ्ट की स्थिति जो बन जाती है, सर्कुलेशन के रूप में आ जाता है और धीरे धीरे निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश की तरफ चलने लगता है। तो यही है ला नीना, बिल, बिल्कुल अब ये सिंपल है, ठीक है ना। एल नीनो और ला नीनो को भाई और बहन का भी नाम दिया जाता है, तो आप लोग समझदार होंगे, ठीक है, समझ गए होंगे। बहन शांत है, कोई परेशानी नहीं दे रही है, क्या है फिर ला नीना है। एल नीनो ज़्यादा ही खतरनाक हो जा रहा है तो उसको भाई का दर्जा दिया गया है।
तो अब यहाँ पे देखिए होता क्या है कि अब इस चक्रीय प्रवाह के कारण अब जब ठंडी जलधारा इधर आने लगती है तो धीरे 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 टेम्परेचर कम होने लगता है और टेम्परेचर कम होने की वजह से ये जो पेरू की जो जलधारा का जो है यहाँ पे जो जा रही थी ठंडी जलधारा, जून में सॉरी दिसंबर में यहाँ अगर सूर्य भले ही कैप्रिकॉन पे है, मकर रेखा पे है, तो कल मैंने बताया था कि उपसौर की स्थिति में अधिक संभावना होती है, क्योंकि उपसौर की स्थिति में पैसिफिक ओशियन में जो भी यहाँ समुद्री का क्षेत्र है वहाँ पे सात से आठ परसेंट हीट को गेन करने की इनकी कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो वो भी एक फैक्टर था एल नीनो को लाने में। लेकिन अब होता क्या है, धीरे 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 उपसौर की स्थिति जब बनेगी तो ऐसा नहीं है कि साल भर बनी ही रहेगी, दूर जाएगा ही जाएगा। अपसौर की भी स्थिति आती है और वो काफ़ी इफेक्ट डालता है। और जब अपसौर की स्थिति होती है, सूर्य पृथ्वी से बिल्कुल दूर जा चुका होता है, अब जो सोर्स होगा यहाँ पे मकर रेखा पे गर्म करने का, गर्म तो होगा लेकिन पहले इतना गर्म नहीं होगा उपसौर के जितना, तो आप लोग इसे ध्यान रखिएगा। और यहाँ का जो पानी इकट्ठा हुआ था, अब क्या किया है कि थर्मोक्लाइन की वजह से अब यहाँ आपका जो पानी इकट्ठा हुआ है नीचे प्रेशराइज करेगा और नीचे का जो पानी शांत जल था वो अब चलने लगेगा। तो वो जो शांत जल का जो वाटर होगा गहराई में, चाहे इक्वेटर में हो चाहे पोल में हो, ठंडा ही होगा, ठीक है। नीचे जाने के बाद मैंने बताया हुआ था तापमान कांस्टेंट हो जाता है। अब धीरे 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 यहाँ ड्रिफ्ट की स्थिति उत्पन्न होती है, चलने लगती है और आगे चल के इस क्षेत्र को धीरे धीरे ठंडा करने लगती हैं। थर्मोक्लाइन की स्थिति यहाँ उत्पन्न हो जाती है। अब जब यहाँ थर्मोक्लाइन की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी तो प्रक्रिया वही होगी यहाँ पे भी कि प्रेशर बेल्ट के खिसकने के बाद से अब चूँकि जो यहाँ जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री खिसक के कहाँ आ गया है, नीचे आ गया है, तो जलधाराएँ आएंगी इधर से, ठीक है। अब देखिए कहाँ से आ रही है जलधाराएँ। अगर ये इक्वेटर जो है नीचे खिसक गया है प्रेशर बेल्ट की वजह से, तो अब जो जलधाराएँ आएंगी ऊपर से कैसी जलधारा आएंगी, ठंडी जलधारा ही आएंगी, ठीक है। अब इधर से जो जाएगी गर्म जलधारा जाएगी और उच्च अक्षांशों की तरफ से जो जलधारा आएगी ठंडी जलधारा आएगी। और यही जो जलधारा पहले एल नीनो की वजह से गर्म हो जाता था, लेकिन अब ये उतना प्रभाव नहीं डाल पा रहा है। तो कारण यही है कि अब जाएगी यहाँ पे और जाने के बाद यहाँ पे वाटर लेवल बढ़ेगा। अब जो भी प्रक्रिया है यहाँ प्लैंकटन, ठीक है, मछलियों के लिए अब उतना प्रतिकूल दशा नहीं बन पाएगी, ठंडा हो जाएगा और यहाँ पे मॉइस्चर की मात्रा, आर्द्रता जो होती है बहुत अधिक बढ़ जाएगी। आसानी से इस एंडीज पहाड़ों से टकरा के, ठीक है, चूँकि यहाँ लो प्रेशर बना हुआ है, हाई टेम्परेचर है, यहाँ लो प्रेशर बना हुआ है। अब यहाँ ठंडा पानी आ रहा है, यहाँ पे लो टेम्परेचर हो गया और हाई प्रेशर की स्थिति क्रिएट हो गई। अब आसानी से वर्षा पेरू के तटों पे, सॉरी पेरू के पेरू के तटों और एंडीज पहाड़ी के तटों पे वर्षा करा सकती है। तो यही है। और उसके बाद से फिर से यहाँ हेडली सेन के अनुसार जब ट्रेड विंड चलेगी तो इधर से आएगा, देखते हैं आप दाएं मुड़ रही है, इधर से जा रहा बाएं मुड़ रही है। इसके प्रवाह में आके फिर से ये जो जलधाराएँ हैं इनके पास कोई विकल्प नहीं है, धीरे धीरे आगे बढ़ने लगती हैं। लेकिन अब ये जलधाराएँ कैसी हो गई, ठंडी जलधारा हो गई। अब यही ठंडी जलधारा जाएगी दिसंबर, ठीक है, नवंबर दिसंबर तक जाते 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 पहुंचेगी, धीरे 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 पहुंचेगी और जाके फिर से टकराएगी एल नीनो की तरह। लेकिन अब अंतर यही है कि अब यहाँ पे क्या बना हुआ है, लो प्रेशर की स्थिति, सॉरी हाई प्रेशर की स्थिति यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है, क्योंकि अब जो दिसंबर का महीना है यहाँ पे सूर्य कहाँ है, मकर रेखा पे। अब सूर्य अगर मकर रेखा पे है तो ऊपर जो इक्वेटर के जो आसपास के क्षेत्रों में वहाँ टेम्परेचर कम ही मिलेगा इक्वेटर से। और यही कारण है कि यहाँ आने के बाद से जो ऑलरेडी लो टेम्परेचर है, अब ये जो ठंडी जो जलधारा जाएगी इसे और क्या कर देगी, लो टेम्परेचर बना देगी, ठीक है। और लो टेम्परेचर की स्थिति बन जाने से वाटर लेवल फिर से राइज होगा, ठीक है। पानी जब जा रहा है इधर से, जब यहाँ से अपवेलिंग की प्रक्रिया हो रही है, यहाँ डाउनवेलिंग की प्रक्रिया हो रही है, तो यहाँ वाटर राइज करेगा सिक्स मीटर से ऊपर जाएगा, लेकिन ये ठंडी जलधारा होगी। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। अब यही ठंडी जलधारा फिर से वैसे ही क्या हो जाएगी, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, लेकिन अब ये क्या कराएगा, बिल्कुल अब एक तरीके से वर्षा की स्थिति यहाँ पे क्रिएट करेगी। अब यहाँ से ठंडी जलधारा जाएगी दिसंबर के आसपास के महीनों में, जनवरी के आसपास के महीनों में, तो ऊपर आप जाएंगे तो ठंड है ही इन क्षेत्रों में दिसंबर जनवरी में, और क्या कर देगी, ठंडा बना देगी। और यहाँ पे सूर्य है, यहाँ पे दिसंबर के महीने में, तो ऑस्ट्रेलिया में जो पहाड़ी क्षेत्र है यहाँ पे हाई टेम्परेचर है, लो प्रेशर की स्थिति बनी हुई है। अब यहाँ का जो पानी धीरे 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 ऊपर का गर्म होके ऊपर उठ रहा है, ठीक है, और एक तरीके से इतना इस पानी का टेम्परेचर बहुत अधिक नहीं होता है, हाँ, लेकिन इतना है कि ये जो पूर्वी तट है और पश्चिमी तट में जो टेम्परेचर का जो अंतर है एकदम माइनर आता है, ठीक है ना, मतलब जीरो पॉइंट तीन चार डिग्री का अंतर यहाँ पे आता है। तो उस स्थिति में यहाँ पे जब लो प्रेशर की स्थिति बनी हुई है और यहाँ का जल इतना भी अधिक गर्म नहीं है, ठीक है, और ये जब जल आता है तो पूरी तरीके से अब इसको और ठंडा कर कर देता है। पहले बोलता था हम गर्म करेंगे एल नीनो में, अब बोलता है और ठंडा हो जाओ। तो यहाँ पे फिर से लो टेम्परेचर की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, हाई प्रेशर क्रिएट हो जाता है। अब ये हाई प्रेशर पूरी तरीके से यहाँ पे जो हवाएं चलने लगेगी ट्रेड विंड के प्रभाव में आके ऑस्ट्रेलिया में सीधे जाएगी और ऑस्ट्रेलिया के तटों से टकरा के पूरा यहाँ पे रेंज है, ठीक है, क्वींसलैंड वगैरह यहाँ पे विक्टोरिया, बहुत सारा यहाँ पे आप लोग दे, देख लीजिएगा। इन पहाड़ों में जाके ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तटों पे जोरदार बारिश, ठीक है, इतनी अधिक बारिश हो जाती है कि कभी-कभी लाल सॉरी ला नीना लगता है कि अब ये ज़्यादा ही कुछ खतरनाक हो जा रहा है। तो वर्षा भी बहुत अधिक मात्रा में कराती है। वही सिचुएशन ये जो छोटे-छोटे आप लोगों का आइसलैंड दिख रहे हैं, यहाँ भी वही सिचुएशन होता है कि पहले यहाँ ड्रॉट की स्थिति ड्रॉट की स्थिति बनी होती थी, सूखा की स्थिति बनी होती थी। अब इन आइसलैंडों में भी वर्षा अधिक मात्रा में होती है और यही ठंडा ठंडी जलधारा धीरे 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 जाएगी इधर, ठीक है। अब सूर्य दिसंबर के बाद से आगे बढ़ रहा है, इक्वेटर की तरफ जाएगा, उत्तरायण हो रहा है सूर्य का, लेकिन ये इतना अधिक प्रभाव नहीं डालता है। दिसंबर जनवरी के बाद बाद मार्च तक जाएगा ना, यहाँ पे मार्च तक जाएगा, तब तक ये जलधाराएँ जाएगी और हिंद ओशियन को जो ऑलरेडी दिसंबर में ठंडा था, ठीक है, दिसंबर में जो ठंड का मौसम है यहाँ पे इक्वेटर में सूर्य यहाँ पे है, तो इसको अब क्या कर लेगी कि जो ठंडी जलधाराएँ जाने के बाद इसको और ठंडा करने लगेगी, ठीक है। अब ठंडा जब करने लगेगी, मार्च में इक्वेटर में आ गया और मार्च के बाद से फिर से जून में सूर्य का दक्षिणायन हो जाएगा, सॉरी उत्तरायण हो जाएगा, और इस उत्तरायण होने के बाद अब सूर्य यहाँ आ जाएगा और अब हिंद ओशियन का जो टेम्परेचर है, यही जलधारा पहले गर्म होती थी तो बढ़ा देता था, अब यही जलधाराएँ क्या करती है, इसे और ठंडा बना देती है, कूल, ठीक है ना, कूल बना देती है, कोल्ड बना देती है, जिससे कि जो सी का जो सरफेस का जो टेम्परेचर है लो टेम्परेचर हो जाता है, ठीक है, और यहाँ पे हाई प्रेशर की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अब यहीं जब हाई प्रेशर की स्थिति यहाँ पे उत्पन्न हो जाएगी, हाई प्रेशर की स्थिति हिंद ओशियन में उत्पन्न जब हो जाएगी, तो जब ये हवाएं आप देख सकते हैं कि आएगी इधर से जेट स्ट्रीम, ठीक है, सूर्य यहाँ पे है, ठीक है, बाईस जून को सूर्य कहाँ आ जाता है, कैंसर पे आ जाता है, कर्क रेखा पे आ जाता है। अब यहीं से क्या करेगी कि जब जेट स्ट्रीम जब बनेगा, जितने अधिक तेज़ी से उतरेगा, ठीक है, इन हवाओं को उतने अधिक मात्रा में इसको ढकेलेगा, ठीक है, और ढकेलने के बाद पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि हम मेडागास्कर से टकराते हुए फिर से ये हवाएं ऊपर जाना चाहेगी, लेकिन कोरियोलिस फोर्स के प्रभाव में आके फिर से यहाँ पे फेरल लॉ का पालन करते हुए हमें दिखाई नहीं देती है। यहाँ पे कोरियोलिस लॉ, ठीक है ना, कोरियोलिस बल का यहाँ पे प्रभाव अधिक रहता है, क्योंकि फेरल लॉ क्या बोलता है, दक्षिणी गोलार्ध में साउथर्न हेमिस्फीयर में क्या कैसे कैसे मुड़ेगी, बाएं मुड़ेगी, लेकिन यहाँ क्या मुड़ जा रही है, दाएं मुड़ जा रही है। तो यहाँ फेरल लॉ फेल होता ही होता है। इंडियन मानसून में बहुत सारे जो एक्सेप्शनल केसेज आते हैं, हम लोगों ने देखा हुआ था जब इंडियन मानसून को हम लोग देख रहे थे। तो यही प्रक्रिया चलते रहती है। अब जो ठंडी जलधारा थी यहाँ पे हिंद ओशियन में, अब इस जब ला नीना आता है तो इसको और ठंडा बना देता है और पहले से और इंडियन ओशियन ठंडा हो जाता है। अब यहाँ हाई प्रेशर की स्थिति जब हिंद ओशियन में बनी रहेगी, इंडियन ओशियन में, और भारत का जो थार का डेजर्ट, ठीक है, उसके बाद से तिब्बत का क्षेत्र, हिम, हिम, हिमालय का एल्बिडो पूरी तरीके से तैयार है मानसून को लाने के लिए। ये अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, लो प्रेशर बना हुआ है, यहाँ हाई प्रेशर पहले से भी अधिक बन गया है। अब इसीलिए जो आईएमडी है, भारत का मौसम विभाग, पहले घोषणा कर देता है कि साल बारिश अच्छी होने वाली है, कारण उसका है ला नीना। तो देख सकते हैं भारत का ला नीना दोस्त हो जाएगा, ठीक है। अगर दुश्मन की बात करें तो एल नीनो भारत का दुश्मन हो जाएगा, जो भारत की जलवायु के लिए पूरी तरीके से प्रतिकूल स्थिति उत्पन्न कर देता है। और ला नीना जो है भारत की जलवायु के लिए, भारत की वर्षा के लिए, भारत की मानसून के लिए पूरी तरीके से उसके अनुकूल स्थिति पैदा करता है। तो यही है, बिल्कुल सिंप-, यहाँ पे सिंपल टॉपिक है, ठीक है ना। यहाँ हाई प्रेशर बना हुआ है, ठीक है, यहाँ भी हाई प्रेशर बना देगा, यहाँ भी हाई प्रेशर बना देगा, ठीक है। सिंपल टॉप, यहाँ पे सिंपल कॉन्सेप्ट है। और जब एल नीनो होगा यहाँ भी लो प्रेशर बना देगा, यहाँ भी लो प्रेशर बना देगा, यहाँ भी लो प्रेशर बना देगा, टेम्परेचर राइज कर देगा, लो प्रेशर बन जाएगा, टेम्परेचर डाउन कर देगा, हाई प्रेशर बन जाएगा, ठीक है। तो यही का कॉन्सेप्ट है। आप उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी क्यूरी हो, कोई भी डाउट हो तो नीचे आप कमेंट ज़रूर करें और इस चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल हम लोग में भी हम लोग सॉइल देखेंगे, नया टॉपिक हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब इंडियन मानसून का जो भी फैक्टर था, कारक थे, सब हमने कंप्लीट कर लिया है। तो भारत की जो जलवायु थी, खासकर मानसूनी जलवायु, पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, फिर अपना ख्याल रखिए। बाय, टेक केयर, जय हिंद।